आज काला दिकान स्युए पिंपस मुहासे से बहुत ही परसान है पिंपस मुहासे ठीक कनने के लिए तरा तरा के घैरे लूंसके और बजारू दवा का पर्योग करते हैं लेकिन कुछ भी फैदे नहीं मीट पाते हैं इसके कुछ कारण है अपने डाइट में जंक फुड़ो जादा तैली भोजन को जादा करना सोने स्पहले चेहरे को वास न करना ज्यादा काफियत चाय पीना धुमरपन और सराप का अधिक सेवन करना चेहरे को बार बार साबुन से धोना दोस्तों जब हम अपने डाइट में जंग फूर और ज़्यादा तैली मसालेदार चीजों का सेवन करने लगते हैं तो यह हमारे सेरीर और हमारे तौचक वाली बनाने लगती हैं जिसके चलते हमारे चेरे पर पिंपल्स मुहासे आने लगती हैं जब हम सोने से पहले अपने चेरे को साप पानी से वास नहीं करते बिना वास करें सो जाते हैं तो हमारे चेरे पर धुल मिट्टी काड़ चिपका हुआ रहती हैं जिसके चलते हमारे चेरे पर गंदगी जम जाती हैं दोस्तो ज़्यादा चाया काफी पीते हैं तो हमारे सेरीर में सीबम बनने लगते हैं जिसके करण हमारे चेहरे पर पिंपल्स मुहा से आने लगते हैं अगर आपको pimples मौह से ठीक करने हैं तो आज हम आपको कुछ टिप सद देर हैं जिसे आपको follow करनी है pimples मौह से ठीक करने के लिए क्या करें और फिर क्या न करें तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं क्या न करें अगर आपके स्किन पर चेहरे पर पिम्पल्स मुहा से निकल आए तो आपके से फोड़ना नहीं है अब जान लेते हैं क्या करें सोनेस पहले आपको अपने चेहरे को अच्छी तरह से वास कर लेनी है फिर आपको अपने चेहरे पर एलोवेरा जेल लगा करके दो मिनट तक आपको लगातर मसाच करनी है फिर इसे आपको अपने चेहरे पर लगा करके इसी तरह से आपको रात भ करने के द़िए को सैबर आपको अपने और अगर आप सोने से पहले दूद पीते चीजित अब बंत कर देना क्योंकि दोष्ट में ज़्यादा से जड़ा मात्रा में केलसम ऊपजम लगते हैं उसके चलतें हमारे स्किन पर पेंपल्स मुरा से आने लगते लाइक कीजिए अगर हमारे वीडियो को पसंद आये हों कोमेंड कीजिए आपकी कोई राय या सवाल हो सेयर कीजिए उन लोगों को जिसके इनकी ज़रुवत हो और साथ इसाथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद